आज हम लोग हार्मोन के बारे बारे में पढ़ेंगे। हार्मोन एक रासायनिक पदार्थ है जो शरीर के एक भाग में संश्लेष संश्लेषित होता है तथा रक्त संचार में प्रवेश करके समीप की कोशाओं अथवा दूरस्थ अंगों तथा ऊतकों में पहुंचकर वहां की सं, उनकी संरचना तथा कार्यों को प्रभावित करता है या उनमें परिवर्तन लाता है। स्तनधारी जीवों में हार्मोन के कई वर्ग होते हैं जिनको उनकी संरचना अथवा क्रियाविधि के आधार पर हार्मोनों को वर, वर्गीकृत किया जा सकता है। अब उनकी क्रियाविधि के अनुसार हार्मोन दो वर्ग में वर्गीकृत किए गए हैं। पहला समूह वो है जो कोशाकला के बाह्य सतह पर उपस्थित ग्राही से जुड़कर कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए पेप्टाइड हार्मोन, अमीन हार्मोन तथा आइकोसानॉइड हार्मोन। जबकि दूसरा वर्ग वो है जो कोशा में प्रवेश करके केंद्रक में उपस्थित ग्राही से जुड़कर कार्य करते हैं। हार्मोन इस आधार पर भी वर्गीकृत किए गए हैं उनका कि उनका स्रवण कहाँ से होता है तथा वह कहाँ कार्य करते हैं। इसमें पहला समूह अंतःस्राव की ग्रंथियां हैं। एंडोक्राइन जो है वो ग्रीक शब्द है। एंडो का मतलब होता है भीतर और क्राइनिन का अर्थ होता है मुक्त करना, टू रिलीज। तो हार्मोन रक्त में ग्रंथि द्वारा मुक्त किए जाते हैं तथा रक्त परिसंचरण तंत्र द्वारा लक्ष्य अंगों में पहुंचते हैं और वहां अपना कार्य दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए इंसुलिन। पैराक्राइन हार्मोन ये बाह्य कोशिकीय स्थल में ग्रंथि द्वारा मुक्त किए जाते हैं तथा अपनी समीप के लक्ष्य कोशिकाओं में कार्य करते हैं। उदाहरण के लिए आइकोसानॉइड हार्मोन। तृतीय वर्ग जो है वो ऑटोक्राइन हार्मोन है। ये जिस कोशा द्वारा ये स्रावित होते हैं या मुक्त किए जाते हैं उसी कोशा की बाह्य सतह पर उपस्थित ग्राही से जुड़कर उसी कोशा के कार्यों में परिवर्तन लाते हैं। अंतःस्राव की ग्रंथियां वाहिनीहीन अर्थात डक्टलेस ग्रंथि होती हैं। ये अपनो अपने हार्मोन का स्रवण रक्त परिसंचरण तंत्र में प्रत्यक्ष रूप से करती हैं और रक्त परिसंचरण तंत्र के द्वारा हार्मोन अपने लक्ष्य अंगों तक पहुंचता है। शरीर में अधिकतर ग्रंथियां अपना स्रवण वाहिकाओं द्वारा करती हैं। ऐसी ग्रंथियों को एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कहते हैं। उदाहरण के लिए स्वेट ग्लैंड्स। पैनक्रियास जो है वो एंडोक्राइन तथा एक्सोक्राइन दोनों प्रकार के कार्य करता है। हार्मोन का अर्थ होता है उद्दीप्त करना अथवा उत्तेजित करना। जिन हार्मोन के ग्राही कोशाकला की बाह्य सतह पर उपस्थित होते हैं ऐसे हार्मोन जल में विलय होते हैं। उदाहरण के लिए पेप्टाइड हार्मोन वो शीघ्रता से कार्य करते हैं और कोशा की कार्यकी अथवा जैव रासायनिकी में परिवर्तन लाते हैं अथवा अनुक्रिया दर्शाते हैं। जब एड्रिनल मेडुला एपिनेफ्रिन हार्मोन को रक्त परिसंचरण तंत्र में मुक्त करता है तो ये हार्मोन जाकर कंकाली पेशी जो उसका लक्ष्य अंग है, वहाँ जाकर बाह्य कोशा कोशाकला की बाह्य सतह पर उपस्थित ग्राही से जुड़कर कार्य करता है और ग्लाइकोजन का जल अपघटन जिसके कारण होता है। तो जैसे ही एपिनेफ्रीन अपने लक्ष्य अंग कंकाली पेशी की बाह्य सतह पर ग्राही से जुड़ता है तो उसके कुछ ही समय पश्चात, कुछ सेकंड पश्चात कंकाली पेशी अनुक्रिया करती है और उसमें ग्लाइकोजन का जल अपघटन त्वरित गति से होने लगता है। इसके विपरीत थायराइड अथवा स्टीरॉयड हार्मोन की अधिकतम अनुक्रिया उनके लक्ष्य अंगों में कुछ घंटों पश्चात अथवा कुछ दिनों कुछ दिनों के पश्चात दिखती है। उसका मुख्य कारण ये है कि ये कोशाकला को पार करके केंद्रक में उपस्थित ग्राही से जुड़कर जीन की अभिव्यक्ति में परिवर्तन लाते हैं। इन हार्मोन के कार्य करने की विधि में अंतर होने के कारण इनके अनुक्रिया समय में भी भिन्नता होती है। सामान्यतः शीघ्रता से कार्य करने वाले हार्मोन पहले से उपस्थित, पूर्व से उपस्थित एक या एक से अधिक एंजाइम की क्रियाशीलता में परिवर्तन लाते हैं या ये एंजाइम की क्रियाशीलता में परिवर्तन या तो एलोस्टेरिक विधि द्वारा अथवा सहसंयोजी रूपांतरण द्वारा लाते हैं। धीरे गति से कार्य करने वाले हार्मोन प्राय जीन की अभिव्यक्ति में परिवर, जीन की अभिव्यक्ति को परिवर्तित करते हैं, जैसे, जिससे कि नियंत्रणकारी प्रोटीन का संश्लेषण बढ़ अथवा घट जाता है। यहाँ पे पेप्टाइड हार्मोन की क्रियाविधि दर्शाई गई है। ये जल में विलय हार्मोन होता है। इसके इस हार्मोन के ग्राही कोशाकला की बाह्य सतह पर उपस्थित होते हैं। तो ये हार्मोन है और ये अपने ग्राही से जब जुड़ता है तो कोशा में ये द्वितीयक दूत निर्मित होता है। उदाहरण के लिए साइक्लिक एएमपी। ये द्वितीयक दूत जो है पहले से उपस्थित एंजाइम की सक्रियता में परिवर्तन लाता है और इससे, इसके कारण अनुक्रिया शीघ्रता से दिखती है। द्वितीयक दूत जो है वो केंद्रक में भी प्रवेश कर सकता है और जीन्स के अनुलेखन में भी परिवर्तन लाता है। तो इस तरह के कुछ हार्मोन्स दो रूप से कार्य करते हैं। यहाँ पे स्टीरॉयड हार्मोन की क्रियाविधि दर्शाई गई है। ये जो हार्मोन है ये कोशाकला को पार करके कोशाद्रव में पहुँच सकता है। इसका ग्राही या तो कोशाद्रव अथवा केंद्रक में उपस्थित हो सकता है।
यदि ग्राही कोशा द्रव में उपस्थित है तो हार्मोन और ग्राही जुड़कर हार्मोन ग्राही यौगिक बनाते हैं और ये हार्मोन ग्राही यौगिक केंद्रक में प्रवेश करता है अथवा हार्मोन प्रत्यक्ष रूप से सीधे केंद्रक में प्रवेश करता है, ग्राही वहाँ उपस्थित होता है, हार्मोन और ग्राही मिलकर हार्मोन ग्राही यौगिक बनाते हैं। ये हार्मोन ग्राही यौगिक क्रोमैटिन से जाकर जुड़ते हैं। क्रोमैटिन में हार्मोन रिस्पॉन्सिव एलिमेंट होता है, उससे जाकर जुड़ते हैं और हार्मोन रिसेप्टर क्रोमैटिन कॉम्प्लेक्स बनाते हैं, जो कि विशिष्ट जीन के अनुलेखन की दर को बढ़ाता अथवा घटाता है, अर्थात परिवर्तित करता है, जिससे कि एमआरएनए बनता है ट्रांसक्रिप्शन के बाद, और एमआरएनए का जब अनुवाद होता है तो प्रोटीन बनती है जो कोशिका के कार्यों में परिवर्तन लाती है।